हे फ्रेंड्स, वेलकम. कैसे हैं आप सब? आशा है आप सभी स्वस्थ होंगे। आज की रीडिंग में फ्रेंड्स हम चेक कर रहे हैं आपके पार्टनर्स के मैसेजेस आप लोगों के लिए कि आपके पार्टनर्स आपको क्या मैसेज देना चाहते हैं। रीडिंग टाइमलेस है, जब भी देखेंगे तभी रेजोनेट करेगी। जनरल है, कलेक्टिव है, सभी साइंस, सभी रिलीजन, सभी कास्ट, सभी जेंडर्स के लोग इस रीडिंग को ओपनली चेक कर सकते हैं। ओपन माइंड के साथ ही चेक कीजिए, जितनी रेजोनेट करे उतनी रख लें एंड बची हुई को जाने दें। कलेक्टिव लेवल पे रीडिंग है, सभी साइंस के लिए है। So without much further ado let's get started कि आपके पर्सन आपको क्या मैसेज देना चाहते हैं। प्लीज़ डिवाइन बताएं, यूनिवर्स बताएं कि मेरे प्यारे प्यारे व्यूअर्स के पर्सन उन्हें क्या कहना चाहते हैं। फर्स्ट कार्ड आया है टेम्परेंस। आपके पर्सन आपको कहना चाहते हैं कि आपने अभी तक बहुत धैर्य और बहुत सब्र रखा है, लेकिन अभी भी आपको थोड़ा सब्र और थोड़ा धैर्य और रखना होगा। पहले से वो काफ़ी हील हुए हैं, इस कनेक्शन की इम्पोर्टेंस को समझ पा रहे हैं, आपकी इम्पोर्टेंस को समझ पा रहे हैं, लेकिन स्टिल अभी भी हालात उतने फेवरेबल नहीं हुए हैं कि वो आपके प्रपोज़ल को एक्सेप्ट करें। तो कहीं ना कहीं वो भी आपको इग्नोर कर रहे हैं, ऐसी पॉसिबिलिटी हो सकती है। एंड मैं ये भी देख पा रही हूँ कि जितना वो आपको इग्नोर कर रहे हैं उतना ही वो आपके लिए पैशनेट हो रहे हैं, आपके लिए रोमांटिक फीलिंग्स उनके अंदर जनरेट हो रही हैं, आपको उतना ही ज़्यादा स्टॉक कर रहे हैं। अब वो हर तरह के मैनिपुलेशन से या फिर थर्ड पार्टी सिचुएशन से बाहर निकल रहे हैं और वो आपको कहना चाहते हैं कि थोड़ा सा सब्र और डेफिनेटली वो एक्शन लेंगे और इस बार एक्शन बहुत सॉलिड होगा। जो भी चीज़ें उनके साइड से ख़राब हुई हैं आप दोनों के कनेक्शन में, उन चीज़ों को वो ठीक करना चाहते हैं, सही करना चाहते हैं, आप दोनों की कनेक्शन की एक नई शुरुआत करना चाहते हैं एंड डेफिनेटली इस कनेक्शन में एफर्ट्स लगाना चाहते हैं, हार्ड वर्क करना चाहते हैं। आपके पर्सन आपको कहना चाहते हैं कि वो आपके साथ कोई शॉर्ट टर्म या फिर टाइम पास कनेक्शन नहीं रखना चाहते, वो आपके साथ लॉन्ग टर्म एंड जन्मों जन्मों का कनेक्शन रखना चाहते हैं और लॉन्ग टर्म कनेक्शन रखने के लिए सब्र रखना बहुत ज़रूरी है सो that चीज़ें बिगड़ ना जाएं और चीज़ें इक्वल रहें। बॉटम की एनर्जी क्या है? द हैंग्ड मैन, जो कि मैंने आपको ऑलरेडी बोला कि अभी भी आपके पर्सन हैंग्ड हैं, स्टक हैं थर्ड पार्टी सिचुएशन में। ये थर्ड पार्टी सिचुएशन कोई भी हो सकती है जिसकी वजह से आपके पर्सन एक्शन नहीं ले पा रहे। देखिए नेक्स्ट कार्ड है हमारा सिक्स ऑफ सोर्ड्स का। डेफिनेटली वो एक्शन लेना चाहते हैं, वो आपके साथ जाकर कहीं दूर जाकर बस जाना चाहते हैं जहां आप दोनों को कोई डिस्टर्ब ना करे, लेकिन स्टिल थर्ड पार्टी सिचुएशन भी इतनी स्ट्रॉन्ग है जिसको वो अवॉइड नहीं कर सकते। तो वो आपको कहना चाहते हैं कि जहां आपने इतना सब्र रखा, थोड़ा सब्र और रखिए, क्योंकि वो थर्ड पार्टी सिचुएशन में बहुत बुरी तरह से स्टक हैं। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि वो आपसे प्यार नहीं करते, वो आपसे बहुत प्यार करते हैं।
इस रिश्ते में बैलेंस चाहते हैं और आप दोनों के कनेक्शन में बैलेंस क्रिएट भी हो रहा है। इस रिश्ते में वो अबंडेंस चाहते हैं, लाइफ लॉन्ग कनेक्टिविटी चाहते हैं। आपको वो बहुत ही प्यार करते हैं, चाहे वो आपको कन्फेस करें या ना करें, और डेफिनेटली आपकी हीलिंग वाइब्रेशंस उन तक जा रही हैं। वो पहले के कंपैरेटिवली काफ़ी हील हो रहे हैं, काफ़ी बैलेंस्ड हो रहे हैं एंड काफ़ी आपको अंडरस्टैंड कर रहे हैं। कुछ और कार्ड से चेक करते हैं कि वो आपको क्या कहना चाहते हैं। वो आपको कहना चाहते हैं कि चीज़ें जैसी हैं अभी आपको वैसी ही एक्सेप्ट करनी होगी, इसके अलावा हमारे पास कोई और रास्ता नहीं है। यहाँ पर फ्रेंड्स अगर जोडियक साइंस की बात करूँ तो सभी जोडियक साइंस मौजूद हैं और अगर नंबर्स की बात करूँ तो three, twelve, twenty one, thirty, eight, seventeen, twenty six, four, twenty two, thirty one, thirteen, fourteen, five, twenty three काफ़ी प्रोमिनेंट दिखाई दे रहे हैं। फाइव, फोर्टीन, ट्वेंटी थ्री भी इम्पॉर्टेंट है। अगर आप दोनों के बीच में कोई झगड़ा चल रहा है, कोई मनमुटाव चल रहा है, सेपरेशन चल रहा है, तो आपके पर्सन इस कनेक्शन में रिकन्सिलेशन चाहते हैं। आपके पर्सन आपके फीलिंग्स को अंडरस्टैंड करते हैं। अगर आपके मन में ये डाउट रहता है कि पता नहीं मेरे पर्सन मेरी फीलिंग्स को, मेरे दर्द को, मेरे पेन को अंडरस्टैंड कर भी पाते हैं या नहीं, तो वो आपको कहना चाहते हैं कि डेफिनेटली वो आपको अंडरस्टैंड कर रहे हैं और वो वापस अपने घर आना चाहते हैं। अगर आप शादी के बाद सेपरेशन फेज़ में हो, कोई लीगल मैटर चल रहा है, तो आपके पर्सन का मैसेज आपके लिए ये है कि वो लौट कर वापस घर आना चाहते हैं। आपके लिए प्रेयर कर रहे हैं, मैनिफेस्टेशन कर रहे हैं। डिवाइन की भी आप लोगों को भरपूर ब्लेसिंग्स मिल रही हैं और डेफिनेटली आपके पर्सन आपको कहना चाहते हैं कि ईश्वर में विश्वास रखो, ईश्वर सब ठीक कर देंगे। ईश्वर की आपकी, ईश्वर में आपकी और उनकी दोनों की काफ़ी आस्था दिखाई दे रही है, तो डेफिनेटली ईश्वर सब ठीक कर देंगे। तो आपको थोड़ा विश्वास रखना होगा, सब्र रखना होगा, पेशेंस रखना होगा, धैर्य रखना होगा। एंड इंटेंसिटी, आपको लेकर वो बहुत पैशनेट हो रहे हैं, आपको लेकर उनके मन में बहुत ज़्यादा रोमांटिक फीलिंग्स आ रही हैं, आपको लेकर काफ़ी ज़्यादा इमोशनल हो रहे हैं, चीज़ों में ग्रोथ चाहते हैं, रिकन्सिलेशन चाहते हैं, लड़ाई झगड़ों को ख़त्म कर देना चाहते हैं। और बॉटम की एनर्जी है ट्रांसफॉर्मेशन। वो अपनी लाइफ में हैंग्ड मैन स्टक हैं, ट्रांसफॉर्मेशन से गुजर रहे हैं, जिसकी वजह से सब कुछ चाहते हुए भी कुछ भी सही नहीं हो पा रहा है। तो आपके पर्सन की सिचुएशन इस टाइम ऐसी है कि प्यार तो बहुत है, चाहते भी सब कुछ सही हैं, लेकिन थर्ड पार्टी सिचुएशन में कहीं ना कहीं पूरी तरह से स्टक और उलझे हुए हैं। यहाँ पर मुझे फोर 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 नंबर काफ़ी प्रोमिनेंट दिखाई देता है। आप में से कई लोगों के लिए फोर डेज, फोर वीक्स का टाइम प्रोमिनेंट हो सकता है, जब आपके पर्सन आपसे रिकन्सिलेशन करें, आपके साथ कोई समझौता करें, आपको कन्फेस करें या फिर आपके साथ कमिट करें, या फिर इस रिश्ते में एफर्ट्स लगाएं एंड आपको पॉजिटिव जेस्चर सेंड करते हुए नज़र आएँ। तो ये सब चीज़ें मुझे दिखाई दे रही हैं और ये थे आपके पर्सन के मैसेजेस आपके लिए। अब हम फाइनली True love reading card से चेक करते हैं कि उनके रोमांटिक मैसेजेस आपके लिए क्या हैं। So we are going to check कि उनके रोमांटिक और लव मैसेजेस आपके लिए क्या हैं। प्लीज़ डिवाइन यूनिवर्स एंजल्स बताइए कि मेरे व्यूअर्स के पार्टनर्स उनको रोमांटिकली क्या मैसेज देना चाहते हैं। फर्स्ट मैसेज है सेल्फ रिस्पेक्ट। वो आपको कहना चाहते हैं कि वो आपकी बहुत रिस्पेक्ट करते हैं और इस कनेक्शन में कहीं ना कहीं आने के बाद वो अपनी रिस्पेक्ट करना भी सीख गए हैं। आपने उन्हें अपनी रिस्पेक्ट करनी सिखाई है, आपकी रिस्पेक्ट करना करनी सिखाई है। नेक्स्ट मैसेज है सेक्सुअल फ्रीडम। वो आपको सेक्सुअली बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं, जो कि मैंने आपको ऑलरेडी बोला। सो सेक्सुअल फ्रीडम का कार्ड है, वो आपको सेक्सुअली बहुत मिस कर रहे हैं, आपको हक करना चाहते हैं, आपको किस करना चाहते हैं, आपके साथ इंटीमेट होना चाहते हैं और बहुत पैशनेट हो रहे हैं आपके लिए। आप लोग डेफिनेटली soulmate कनेक्शन में हो सकते हैं और आपके पर्सन को भी इस चीज़ का रियलाइजेशन हो रहा है कि ये कनेक्शन कोई आज या कल का नहीं है, ये कनेक्शन जन्मों जन्मों का है और डेफिनेटली आप लोग रीयूनियन के बहुत नियर हैं, वेडिंग के बहुत नियर हैं। आपके पर्सन अगर आप दोनों के बीच में कोई कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है, जो कि मैंने आपको ऑलरेडी बोला, उसको सुलझाना चाहते हैं, आप दोनों के बीच में रिकन्सिलेशन चाहते हैं, ग्रोथ चाहते हैं, अबंडेंस चाहते हैं। और आपकी हीलिंग वाइब्रेशंस अगर आप हीलिंग करवा रहे हैं तो डेफिनेटली उन तक पहुंच रही हैं। वो पहले के कंपैरेटिवली मेच्योर हो रहे हैं, थिंग्स को अंडरस्टैंड कर रहे हैं, आपकी रिस्पेक्ट कर रहे हैं, खुद की रिस्पेक्ट कर रहे हैं एंड मेच्योरिटी से चीज़ें हैंडल करने की कोशिश कर रहे हैं। And I am damn sure बहुत जल्दी बहुत पॉजिटिव चेंजेस आप लोगों के लव लाइफ एंड relationship में आने वाले हैं। द divine feminine, definitely आप डिवाइन फेमिनाइन हैं एंड आप टोटली बैलेंस्ड हैं, स्टेबल हैं और आपके पर्सन आपकी तरफ बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट हो रहे हैं, पैशनेट हो रहे हैं, फिजिकली, इमोशनली, हर तरीके से आप अपने पर्सन को अपनी तरफ खींच रहे हैं। आप एक मैग्नेट की तरह बन गए हैं जिसको फॉलो करने के अलावा आपके पर्सन को कुछ नहीं सूझ रहा है। तो अगर अभी तक आपके पर्सन अपनी फीलिंग्स को रिसिस्ट कर रहे थे, दबा रहे थे, मास्क पहन रहे थे, खुल के नहीं एक्सप्लेन कर रहे थे, तो वो ज़्यादा देर तक खुद को रिसिस्ट नहीं कर पाएंगे। डिवाइन फेमिनाइन का मतलब ये नहीं है कि आप फीमेल हैं। डिवाइन फेमिनाइन की एनर्जी किसी भी मेल या फीमेल में हो सकती है जो अपने पर्सन के लिए बहुत एफर्ट्स लगा रहे हैं और काफ़ी ज़्यादा वरीड हैं। बस मुझे टू कार्ड्स और चाहिए। लव, आपके पर्सन आपको कहना चाहते हैं वो आपको बहुत प्यार करते हैं और ये प्यार जन्मों जन्मों का है। और बॉटम में है इनर पीस एंड वो अब इस रिश्ते में शांति चाहते हैं, इस रिश्ते में अबंडेंस चाहते हैं, ग्रोथ चाहते हैं, स्टेबिलिटी चाहते हैं एंड स्टेबिलिटी चाहते हैं। बहुत ही पॉजिटिव रीडिंग है फ्रेंड्स। अगर आपको पसंद आई है, आपसे रेजोनेट की है, तो लाइक शेयर एंड कमेंट ज़रूर से करें। Taurus, Virgo and Capricorn, Aries, Leo and Sagittarius, Cancer, Pisces and Scorpio energy काफ़ी प्रोमिनेंट है। आपके लिए डिवाइन की गाइडेंस है कि आपको खुल के जीना है, अपनी लाइफ को एंजॉय करना है, हैप्पी रहने की कोशिश करनी है और सेल्फ लव करना है और अपने गोल बनाकर उस पर फोकस करना है। जितना आप अपने गोल बनाकर उस पर फोकस करोगे, अपनी लाइफ में एंजॉय करोगे, लाइट एनर्जी में रहोगे, उतने ज़्यादा आपके पर्सन आपकी तरफ अट्रैक्ट होंगे एंड आपके तरफ बहुत जल्दी कोई सॉलिड एक्शन लेंगे। तो ये थी फ्रेंड्स आप लोगों के लिए reading. Thank you so much for watching. If you like, don't forget to thumbs up and share this in your group. For more clarity you can book your personal paid readings too. अभी के लिए इतना ही। पर्सनल पेड रीडिंग्स की डिटेल डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है। Bye for now, have a good day and take care.